हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो एप्लीकेशन है बहुत amazing है। आज की एप्लीकेशन की लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, वहाँ से जाके आप इसे यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों आज की ऐप में आपको क्या करना है, आपको दोस्तों जैसा कि पता होगा अगर आपको passport ke liye अप्लाई करना है तो passport की एक साइट है, वहाँ से जाके आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन उसी वो जो है वो गवर्नमेंट की साइट है और ये एप्लीकेशन भी गवर्नमेंट की है। ये उसी वेबसाइट के ऊपर ये ऐप बनाई गई है ताकि आप मोबाइल से passport ke liye अप्लाई कर सकें। तो इस एप्लीकेशन को आपको खोल लेना है अपने फ़ोन में। ओके दोस्तों, मैं आपको ज़रूरी चीज़ें बता दे रहा हूँ passport ke liye क्या-क्या चाहिए होता है, क्योंकि मैंने अभी हाल में ही passport ke liye अप्लाई किया तो मैं आपको बता सकता हूँ। ओके दोस्तों, इस तरीके से देख सकते हैं। अगर आपको यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। सबसे पहले आएगा एग्जिस्टिंग यूज़र लॉगिन, जो कि मैं एग्जिस्टिंग यूज़र हूँ यहाँ पे। अगर आप नए हैं तो न्यू यूज़र पे जाना है। अगर आपको स्टेटस ट्रैक करना है, यानी कि आपको अपना स्टेटस ट्रैक करना है passport का, आप अप्लाई कर चुके हैं ओके दोस्तों, या फिर अपॉइंटमेंट आपका शेड्यूल हो चुका है, तो आप स्टेटस ट्रैकर पे जाके पता कर सकते हैं। अपॉइंटमेंट अवेलेबिलिटी यहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हैं कि किस अपॉइंटमेंट पे और कहाँ का आप बुक करना चाहते हैं और अपॉइंटमेंट अवेलेबल है या नहीं है। ओके दोस्तों, तो वो सारी चीज़ें आप यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ पे आपको passport ऑफिस सेलेक्ट करना है, जैसे कि मेरा नियर बाई गाजियाबाद है, यहाँ पे मैं डाल सकता हूँ इसका कोड, जैसे कि जी एस, जैसे भी मैं डालूँगा यहाँ पे ये शो हो जाएगा three six W K X. Check availability, availability जैसे ही चेक करूँगा ये बता देगा मुझे कि कहाँ का अवेलेबल है। ओके दोस्तों, आई गेस इसमें कुछ दिक्कत आई है, चलिए दोबारा कैप्चा डाल देते हैं। यूज़ करके देखिएगा दोस्तों एप्लीकेशन, आप फ़ोन से ही passport ke liye अप्लाई कर सकते हैं। कैप्चा दोबारा से रीलोड हो रहा है और देखिए इन्होंने बता दिया कि दस तारीख दस तारीख की अपॉइंटमेंट अवेलेबल कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, नॉर्मल अपॉइंटमेंट तत्काल चाहिए तो वो भी, और दोस्तों यहाँ पे सारी डिटेल आपको मिल जाएगी, तो आप यहाँ से अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। ओके दोस्तों, बैक आ जाते हैं, थोड़ा और डिटेल में इसके बारे में बताते हैं हम आपको। तो एप्लीकेशन अच्छी है, यूज़ करके ज़रूर देखिएगा। ओके दोस्तों, अब दोस्तों यहाँ पे अपॉइंटमेंट देखिए, डॉक्यूमेंट एडवाइज़र, डॉक्यूमेंट के बारे में अगर आपको जानना है कि आप एलिजिबल है कि नहीं है तो आप जान सकते हैं, लेकिन मैं आपको यहीं पे शॉर्टकट में बता देता हूँ। दोस्तों अगर आपके पास अपना खुद का आधार कार्ड है, एड्रेस सही है, तो आपका आधार आधार कार्ड चल जाएगा और आपकी टेंथ की मार्कशीट वगैरह लेके चलिएगा अपने साथ, और एक आपका आधार कार्ड, एक आपका address proof, Aadhaar card address proof की तरह यूज़ हो जाएगा आपका। ओके दोस्तों, तो दो तीन डॉक्यूमेंट आपके पास होने चाहिए। पैन कार्ड है तो पैन कार्ड भी ले लीजिएगा। ओके दोस्तों, और वोटर आईडी है तो वोटर आईडी भी। इनमें से सबकी दो दो फोटो स्टेट निकाल लीजिएगा। ओके दोस्तों, हालांकि दो दो फोटो स्टेट यूज़ नहीं होंगी, लेकिन वो आपसे कभी भी मांग सकते हैं।
एड्रेस आपका वैलिड होना चाहिए। वैलिड से कहने का मतलब है जो आप फॉर्म भरते वक्त डालेंगे वही आपका आधार कार्ड में होना चाहिए। ओके दोस्तों, आधार कार्ड में या फिर जो भी आप एड्रेस प्रूफ के लिए लगाएं। ओके दोस्तों, तो ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। फ़ीस आपकी दोस्तों आप कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर आपको तत्काल में चाहिए तो ज़्यादा फ़ीस होगी, अगर आपको नॉर्मल करना है तो मैं आपको बता देता हूँ पंद्रह सौ रुपये लगेगी। ओके दोस्तों, पाँच सौ रुपये हो सकता है वहाँ पे जाके आपसे मांगे, वो पाँच सौ रुपये मांगेंगे वहाँ पे passport ऑफिस में। ओके दोस्तों, और हो सकता है पचास साठ रुपये और अलग से लग जाएँ। ओके दोस्तों, उसके अलावा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वो करेगी पुलिस। ओके दोस्तों, जब आपका वहाँ से यानी कि passport ऑफिस से आपका सब कुछ डन हो जाएगा, उसके बाद क्या होगा, वो पुलिस वेरिफिकेशन के लिए जाएगा। पुलिस वेरिफिकेशन वाले आपसे हो सकता है कि कुछ अमाउंट एक्स्ट्रा ले लें। अमाउंट कहने का मतलब है कुछ एक तरीके से जिसे घूस बोलते हैं, वो ले सकते हैं आपसे, क्योंकि आजकल ये सीन चल रहा है। ओके दोस्तों, अगर आपके डॉक्यूमेंट सही हैं तो आपको फ़ी देने की ज़रूरत नहीं है ज़रा भी, लेकिन इसके बावजूद भी कुछ लोग दे देते हैं ताकि वो आपकी जो पूरा प्रोसेस है उसे कैंसिल नहीं करते। क्योंकि कोई कहीं पे क्या क्या होता है दोस्तों, किसी किसी जगह पर आपके डॉक्यूमेंट सही हैं फिर भी वो कैंसिल कर देते हैं। तो इस चीज़ से बचने के लिए कुछ लोग क्या करते हैं, अपने पाँच सौ हज़ार रुपये पुलिस वाले को देके वहाँ से रफा दफा हो जाते हैं। ओके दोस्तों, अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पे किस तरीके से यहाँ पर रजिस्टर करना है। न्यू यूज़र रजिस्टर पे जाना है। ओके दोस्तों, सारी डिटेल भर देनी है यहाँ पे। ओके दोस्तों, एक एक डिटेल सही होनी चाहिए, माँ बाप का नाम जो भी है, एड्रेस जो भी है, सारी चीज़ें डिटेल। मैं ये सारी चीज़ें आपको भर के नहीं बताऊंगा, ये सारी चीज़ें आपको खुद भरनी है। ओके दोस्तों, सारी चीज़ें आप भरने के बाद आपको क्या करना है, नेक्स्ट नेक्स्ट करते चले जाना और ये फॉर्म भर जाएगा। ओके दोस्तों, देन आपको फ़ीस भर देनी है। फ़ीस यानी कि दोस्तों फ़ीस चार्ज होगा पंद्रह सौ रुपये के आसपास होगा। अगर आपको तत्काल में चाहिए तो हो सकता है वो दो या ढाई हज़ार रुपये हो जाए। ओके दोस्तों, नॉर्मल चाहिए तो पंद्रह सौ रुपये लगेगी लगेगी। ओके दोस्तों, तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे लॉगिन करना है। ओके दोस्तों, न्यू यूज़र की तरह लॉगिन करना, पासवर्ड लॉगिन पासवर्ड वगैरह डालना है और देन ये यहाँ पे ये फॉर्म भरना स्टार्ट कर देना है। ओके दोस्तों, तो बहुत ईजी है यहाँ से भरना, आप इस ऐप को यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, ये मैंने आपको सिर्फ इसका ओवरव्यू दिया है। अगर आपको चाहिए डिटेल में मैं इसके बारे में बताऊं किस तरीके से क्या-क्या भरा जाएगा, तो वो भी मैं आपको डिटेल में बता सकता हूं। आप मुझे comment करके बताइएगा कि आपको डिटेल में क्या-क्या चाहिए। ओके दोस्तों, तो मैं एंड से लेके सॉरी स्टार्टिंग से लेके एंड तक डिटेल में आपको पूरा बताऊंगा, क्योंकि ये प्रोसेस मैंने अभी हाल ही में किया है और मेरा passport एक दो दिन में बन के मेरे पास आ जाएगा। मेरा पुलिस वेरिफिकेशन भी लगभग हो चुका है। ओके दोस्तों, तो मेरी बात मानिएगा दोस्तों, अगर आपको अप्लाई करना है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, समझ में आया होगा passport ke liye किस तरीके से अप्लाई करना है। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे आपको ज़रूर यूज़ कीजिएगा, चाहे तो आप वेबसाइट भी इसकी यूज़ कर सकते हैं, दोनों गवर्नमेंट की वेबसाइट है। ओके दोस्तों, तो यूज़ ज़रूर कीजिएगा। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।